नमस्कार दोस्तों, मैं astrologer vikas malhotra Lal Kitab Astro Centre channel पर आपका स्वागत करता हूं। पिछले वीडियो में मैंने आपसे धनतेरस के महत्व पर और धनतेरस पर क्या उपाय आप कर सकते हैं उस पर आपसे बात करी थी। इस वीडियो में मैं आपसे बात कर रहा हूं यमदीप दान के लिए। धनतेरस की शाम को यमदीप दान करने का बहुत बड़ा महत्व है। मृत्यु का भय संसार में सबसे बड़ा भय माना जाता है। हालांकि ये एक सत्य है कि जिसने जन्म लिया है उसकी मृत्यु भी निश्चित है, अटल है, लेकिन बहुत सारी मौतें अकाल ही हो जाती हैं। धनतेरस के दिन आप खरीदारी करते हुए इतने व्यस्त ना हो जाएं कि शाम के समय दीपदान करना भूल जाएं। शास्त्रों के अनुसार धनतेरस की शाम दीपदान का बहुत महत्व है। माना जाता है कि इससे यमराज प्रसन्न होते हैं और अकाल मृत्यु से आपका और आपके परिवार का बचाव होता है। इस प्रथा के पीछे एक लोक कथा है जो मैं समरी में आपको बताऊं तो इस कथा के अनुसार यमराज ने स्वयं कहा है कि कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी की रात जो प्राणी मेरे नाम से पूजन करके दीपमाला दक्षिण दिशा की ओर भेंट करता है उसे अकाल मृत्यु का भय नहीं रहता है। यही कारण है कि लोग इस दिन घर से बाहर दक्षिण दिशा की ओर दीप जलाकर रखते हैं। लेकिन ये दीपक किस तरह से जलाने हैं, कितने दीपक आपको जलाने हैं, उस वो सारी बातें मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करूंगा। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको यही निवेदन है कि आप ज़रूर इसे सब्सक्राइब कर दें और हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि अच्छी चीज़ें जब आप आगे बांटेंगे तो आपके ऊपर भी अच्छा आएगा। यमदीप दान का सबसे पहला जो उपाय आप करेंगे, बहुत सिंपल उपाय है। तेरह मिट्टी के दीपक ले लीजिए, उसको तिल के तेल से भर दीजिए, एक बाती लगा लीजिए और उसको शाम के समय यमराज का स्मरण करते हुए दीपक जलाएं और दीपक दक्षिण की ओर देखते हुए या तो जल प्रवाह कर दें या पीपल के वृक्ष पर रख दें। ये तो हुआ पहला उपाय। इसके अंदर आपने सिर्फ तेरह दीपक जलाने हैं, मिट्टी के दीपक होने चाहिए, तिल का तेल भरेंगे और नई बाती इसके अंदर यूज करेंगे आप।
ये जो प्रक्रिया है ये आप शाम के समय करेंगे। इसके बाद आप यम का दिया जलाएंगे। अब यम का दिया किस तरह से जलाया जाता है? यम का दिया जलाने का प्रोसीजर डिफरेंट होता है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, एक atte ka deepak बना लीजिए, उसको घर के मुख्य द्वार पर रख सकते हैं। इस दीपक को यम दीवा और यमराज का दीपक भी कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, ये दीपक अगर घर की स्त्रियां जलाएं तो ही बेहतर होगा। अगर किसी केस के अंदर कोई स्त्रियां नहीं है तो आप जला सकते हैं, अदरवाइज कोशिश करें घर की कोई भी स्त्री इस दीपक को जरूर जलाए। इसके लिए एक atte ka deepak आप बनाएंगे, नई चार बातियां ले लीजिए, या, यानी ये चौमुखा दीपक होगा और दीपक की बाती की जो दिशा है वो दक्षिण दिशा की ओर रखनी है। जल, रौली, फूल, चावल, गुड़, नैवेद्य आदि सहित दीपक जलाकर यम का पूजन करेंगे। और क्योंकि ये दीपक मृत्यु के नियंत्रक देव यमराज के निमित्त जलाया जाता है, अतः दीप जलाते हुए पूर्ण श्रद्धा से उन्हें नमन तो करें ही, साथ ही ये भी प्रार्थना करें कि आपके परिवार पर दया दृष्टि बनाए रखें और आपके परिवार में किसी की भी अकाल मृत्यु ना हो। इस दीपक को आप अपने दहलीज पर रख देंगे और जलते रहने देंगे दक्षिण दिशा की ओर करे हुए। इसके अलावा धनतेरस के दिन यमराज को प्रसन्न करने के लिए यमुना स्नान करने का भी प्रचलन है। लेकिन अगर यमुना स्नान संभव ना हो तो आप स्नान करते हुए धनतेरस के दिन स्नान करते हुए यमुना जी का स्मरण मात्र कर लें तो भी यमराज प्रसन्न होते हैं, क्योंकि हिंदू धर्म की ऐसी मान्यता है कि यमराज और देवी यमुना दोनों ही सूर्य की संतान होने के कारण आपस में भाई बहन है और दोनों में बड़ा प्रेम है। इसीलिए यमराज यमुना का स्नान करके दीप दान करने वालों से बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं और उन्हें अकाल मृत्यु के दोष से मुक्त कर देते हैं। और इस दिन के लिए मैं आपको एक महाकाल का मंत्र दे रहा हूं, क्योंकि जो कालों के काल हैं वो है महाकाल। ये मंत्र का जाप जरूर करें किसी भी समय। अगर आप दीपदान करते हुए करेंगे, इस मंत्र का मानसिक स्मरण करें या आप बोल कर भी कर सकते हैं। बहुत सिंपल है। अकाल मृत्यु वो मरे जो कर्म करे चांडाल का, काल भी उसका क्या करे जो भक्त हो महाकाल का। जय महाकाल। तो ये मंत्र का ज़रूर स्मरण करें, आप जितनी मर्जी बार कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। धनतेरस की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और धनतेरस पर हमारा वीडियो जो दूसरा वीडियो है उसको देखना ना भूलें, उसका लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है। धन्यवाद दोस्तों।